नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel Rohit Yadav group पर, जिसमें आज हम जानकारी देने वाले हैं PACL कंपनी के ऑनलाइन आवेदन में मोबाइल नंबर चेंज करने के बारे में, जो कि काफ़ी समय पहले सेबी की तरफ से इस सुविधा को ओपन किया था, क्योंकि काफ़ी ऐसे निवेशक थे जिनका पुराना मोबाइल नंबर या तो खो गया है या किसी कारण से चेंज कर लिया है या फिर मोबाइल नंबर बंद हो गया है, जो कि उन्होंने ऑनलाइन आवेदन करते समय रजिस्ट्रेशन करवाया था। और सेबी की तरफ से भी उसी नंबर पर आप सभी को डॉक्यूमेंट भेजने के लिए एसएमएस भेजे जा रहे हैं। जिस मोबाइल नंबर को आपने ऑनलाइन आवेदन करते समय दिया था, तो यदि आपके पास वो नंबर नहीं है तो अभी भी आप उस नंबर को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी निवेशकों के कमेंट हमें प्राप्त हुए हैं कि सर क्या यह सुविधा अभी भी ओपन है या बंद हो गई है, और क्या हमारा रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक है तो क्या हम अभी भी अपना नंबर चेंज कर सकते हैं या नहीं, और किस प्रकार से चेंज करें, इसके बारे में हमें जानकारी दें। तो उन्हीं निवेशकों के लिए आज की ये वीडियो हम लेकर आए हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ना जाने यह सुविधा केवल इकतीस जनवरी 2023 तक ही ओपन रहे। तो इससे पहले ही आप अपना पुराना मोबाइल नंबर यदि बदलना चाहते हैं तो आप इसे PACL की साइट पर भी जाकर बदल सकते हैं, जहां पर आप अपना पॉलिसी का स्टेटस चेक करते हैं। तो जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका PACL का स्टेटस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि आपका रिफंड अमाउंट का स्टेटस क्या है, कि आपको आपका रिफंड अमाउंट अभी तक क्यों नहीं मिला, जिसमें आपको सबसे पहले आपका पॉलिसी का रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा और इसके ठीक नीचे आपका जो पॉलिसी में नाम है उस नाम को भी आप यहाँ से बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं कि वो सही है या नहीं है। और इसके ठीक नीचे ही आपने जो पैन कार्ड दिए थे उस पैन कार्ड के भी कुछ अक्षर आपको यहाँ पर पढ़ने को मिल जाएंगे, जिसके सामने ही आपको आपने जो मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करते समय दिया था उस मोबाइल नंबर के भी कुछ अक्षर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जिसे आप यहाँ से बदल भी सकते हैं। और इसके ठीक नीचे ही आपको आपकी पॉलिसी का स्टेटस भी देखने को मिल जाएगा, जिसे आप पढ़कर भी पता कर सकते हैं कि आपकी पॉलिसी का स्टेटस क्या है, कि आपको आपका रिफंड क्यों नहीं मिला। और यदि आपका रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से कम है और आपको फार्म में किसी प्रकार की कोई गलती है तो आपको यहाँ पर नीचे नीले बॉक्स में एक एडिट क्लेम करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके इकतीस जनवरी 2023 तक अपने फार्म में गलती को ठीक करके दोबारा फाइनल कर सकते हैं। और फिलहाल यह सुविधा उन्हीं निवेशकों के लिए है जिनका रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से कम है।
और यदि आप अपना मोबाइल नंबर बदलना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो मोबाइल नंबर के सामने पेंसिल का बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स पर करना है आपको क्लिक। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी, जिसमें लिखा हुआ है अपडेट मोबाइल नंबर और साथ में ही पॉलिसी का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको पहले से ही यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा। और इसी के ठीक नीचे आपको पैन नंबर का एक कॉलम दिखाई देगा, जिसमें आपको पैन कार्ड के अक्षर को टाइप करना है। और इसी के साथ आपको मोबाइल नंबर का भी एक और कॉलम दिखाई देगा, जिसमें आपको नया मोबाइल नंबर लिखना होगा, जिस मोबाइल नंबर को आप फिलहाल रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। नंबर लिखने के बाद आपके सामने ये एक और बॉक्स दिखाई दे रहा है। इस बॉक्स में इस कैप्चे को टाइप करना है। कैप्चा टाइप करने के बाद आपको जाना है जनरेट ओटीपी पर, और जैसे ही आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके उस मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा। उस मैसेज को आपको इस कॉलम में करना है टाइप। मैसेज टाइप करने के बाद आपको करना है वेरीफाई पर क्लिक, और वेरीफाई पर क्लिक करते ही आपका मोबाइल नंबर सक्सेसफुल अपडेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी पॉलिसी में आपका जो पुराना मोबाइल नंबर है उसे यदि बदलना चाहते हैं तो इस प्रकार से बड़ी आसानी से बदल सकते हैं। फिर चाहे आपका रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा है या फिर कम है, और या फिर आपको एडिट करने के लिए ऑप्शन मिला हुआ है या नहीं, किसी भी हालात में आप अपना मोबाइल नंबर बदल सकते हैं। तो इस जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। और यदि अभी भी आपके मन में कोई सवाल है या आपके मन में कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी डाउट को पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।